हेलो एवरीवन, कैसे हैं? <coughs> ये रिकॉर्डेड वीडियो जा रही है एप्लीकेशन के ऊपर और <coughs> आगे करते हैं हम इसको स्टार्ट। एग्जाम आने वाला है सभी बच्चों का, सो प्रिपेयर होंगे। आज मेरी कोशिश है कि वन शॉट में आपका पूरा का पूरा income tax का थ्योरी सिर्फ क्वेश्चंस और आंसर देने से नहीं, उसको पूरा रिवाइज भी करा दिया जाए। तो बहुत ही शांति मन से वीडियो को डाउनलोड करिए, नेट को ऑफ करिए और ईयरफोन लगाइए और सिर्फ मुझे सुनना है और सुनने के बाद सिर्फ आपको आगे पढ़ते जाना है। बहुत सिंपल सी बात है, हम पूरे वन शॉट में कोशिश करेंगे बहुत जल्दी से जल्दी इसको खत्म करने की। तो सर income tax की थ्योरी की बात करें, सबसे पहले chapter number one, chapter number one में से क्या थ्योरी आता है सर? वो define the previous year income tax charge income during the year. तो सर प्रीवियस ईयर का मतलब क्या होता है? जिस साल में इनकम को कमाया जाता है उसे बोला जाता है प्रीवियस ईयर, और जिस साल में इनकम पे टैक्स दिया जाता है उसको बोला जाता है असेसमेंट ईयर। दूसरा, प्रीवियस ईयर हमारा लेस देन ट्वेल्व मंथ भी हो सकता है, लेकिन असेसमेंट ईयर हमेशा ट्वेल्व मंथ का होगा। तीसरी बात, कई बार प्रीवियस ईयर हमारा असेसमेंट ईयर ही माना जाता है। कब? जब हमारा बिजनेस शट डाउन हो, हम परमानेंटली इंडिया से लीव कर रहे हो, शिपिंग बिजनेस के अंदर हो, डिसकंटिन्यू बिजनेस हो और शॉर्ट ड्यूरेशन बिजनेस हो, ऐसे बिजनेसेस में हमारे बिजनेस क्या माने जाते हैं, प्रीवियस ईयर और असेसमेंट ईयर क्या हो जाता है, सेम। तो फटाफट चलिए हम देख लेते हैं इसके थ्योरी के ऊपर भी एक बार फटाफट से मैं रीडिंग भी मारता जाऊंगा। कहता है प्रीवियस ईयर, <coughs> क्योंकि मैं सिर्फ और सिर्फ आपका रिवीजन नहीं कराना चाहता, जस्ट अ मिनट, मैं सिर्फ और सिर्फ आपके लिए रिवीजन नहीं कराना चाहता, इसके साथ साथ मैं चाहता हूं आपका हेल्दी सारा कंप्लीट हो जाए। आ, ये तो है नहीं हाईलाइटर, ठीक है सर। कहता है प्रीवियस ईयर, प्रीवियस ईयर क्या होगा? Previous year means the financial year immediately the preceding of assessment year, मतलब वो फाइनेंशियल ईयर जिसके immediately preceding the assessment year, मतलब प्रीवियस ईयर हमारा फाइनेंशियल ईयर ही होता है, लेकिन जो असेसमेंट आगे आने वाला ईयर है उससे जो पहले वाला ईयर होगा उसको प्रीवियस ईयर बोलेंगे। एक एग्जांपल से समझ लेते हैं कि आपने मान लीजिए इनकम जो है हमारा वो मान लेते हैं हमारा इक्कीस और बाईस का है, तो आप इन ड्यूरेशन में इनकम कमाएंगे, टैक्स तो देंगे नहीं, टैक्स देने के लिए आगे आपको इकतीस जुलाई का वक्त दिया जाता है। तो जिस ड्यूरेशन में आप टैक्स की कैलकुलेशन करते हैं दैट इज असेसमेंट ईयर, और इसे बोलते हैं प्रीवियस ईयर। तो कहना यही है कि असेसमेंट ईयर से जो पहले हमारा होगा ना फाइनेंशियल ईयर, उसी को प्रीवियस ईयर कहा जाएगा। For example in relation to assessment year इक्कीस बाईस immediately preceding the financial year बीस इक्कीस, Being with the first April 2020 year ended 31 March 21 shall be the previous year, in other word the year in which income is earned known as a previous year. बड़ी सिंपल सी बात है। Previous year in case of new source, other अगर न्यू सोर्स है then in case newly startup business के लिए, प्रोफेशन के लिए हमारा previous year less than 1 year का हो सकता है, shall be begun and date starting. लेकिन उस केस के अंदर जब हमारा प्रीवियस ईयर स्टार्टिंग में होगा तो स्टार्टिंग से शो होगा। तो मैं पढ़ने के अंदर नहीं, सिर्फ आप सुनते जाइएगा, पढ़ना आपका काम है। तो ये तो ये थ्योरी काफी इंपॉर्टेंट है। सर यहाँ पे डीम्ड ऑनर बता दिया कि किस केस में, शिपिंग बिजनेस के केस में, नॉन रेजिडेंट के केस में हमारा क्या हो जाता है सर, आगे चला जाता है। इसके बाद income AOP artificial judicial person, यानी हम बात कर रहे हैं सर इनकम एक्सेप्शन केस की। तो शिपिंग बिजनेस होगा नॉन रेजिडेंस का, उसके अंदर एक ही साल माना जाएगा। Judicial person particular event purpose के लिए कोई बनाया जाता है, मतलब कि एक पर्टिकुलर जैसे रामायण दशहरा के लिए एक हमने कुछ बनाया हुआ है तो उसके लिए assessment year previous year same रहने वाला है सर। इसके बाद क्या कहता है, income of the person like, income of the person like कहता है income of the person likely transfer to avoid tax. ऐसा पर्सन जो कि ट्रांसफर कर रहा है प्रॉपर्टी टैक्स को अवॉइड करने के लिए, उससे उसी पे ले लेंगे। इनकम डिसकंटिन्यू बिजनेस, जो बिजनेस को डिसकंटिन्यू करता है उनके लिए। तो ये था हमारा फर्स्ट क्वेश्चन। इसमें से क्वेश्चन तय है, मान लीजिए आपका 3 नंबर से 6 नंबर के बीच का क्वेश्चन आ सकता है। अगला क्वेश्चन क्या कहता है सर? अगला क्वेश्चन कहता है what do you mean by the person. Person क्या होता है? income tax एक्ट 1961 के according explain the different type of person and in term of different type of SSC. Sir person और एसएससी, पर्सन वो होता है, अब एसएससी की बात करें तो जो गवर्नमेंट को टैक्स देगा ना, दैट इज एसएससी। मैं टैक्स अगर दे रहा हूं तो मैं एसएससी हूं, आप टैक्स नहीं दे रहे हो तो आप एसएससी नहीं हो। पर्सन 7 कैटेगरी में बांटा गया है। एक बांटा गया है इंडिविजुअल, इंडिविजुअल मतलब मैं और आप, हम इंडिविजुअल की कैटेगरी में आ जाएंगे। एक होता है एचयूएफ, जो पूरा परिवार होता है, हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली, वो भी हमारा रहता है। इसके अंदर ध्यान रखिएगा, थोड़ा डिटेल में पढ़ लीजिएगा। यहाँ मिताक्षरा और दयाभाग भी होता है। मिताक्षरा के अंदर जब बच्चा फैमिली के अंदर बॉर्न होता है उसी टाइम पे प्रॉपर्टी पे लीगल हो जाता है, और दया भाग में जब बच्चा बॉर्न होता है तो प्रॉपर्टी पे नहीं जाता, बाद में उसको दिया जाएगा प्रॉपर्टी में से हिस्सा। इसके बाद सर हम बात करते हैं नंबर 2 एचयूएफ, नंबर 3 कंपनी, जिसने अपने आप को रजिस्ट्रेशन कंपनी एक्ट में करा रखा है उसे क्या बोलेंगे, कंपनी। नंबर 3 एओपी और बीओआई, एसोसिएशन ऑफ पर्सन। ऊपर के जो दो व्यक्ति थे अलग अलग पर्सन मिल गए तो एसोसिएशन ऑफ पर्सन आपका हो जाएगा, जैसे कि एक कंपनी और एक दूसरी कंपनी मिल गई। Body of individual, individual individual मिलकर कोई काम कर रहे हैं उसे बोलते हैं BOI, body of individual. Association of person में हम मान सकते हैं एक है एक्स कंपनी और एक है एचयूएफ, दोनों ने मिलकर, क्योंकि एचयूएफ भी अलग पर्सन है और कंपनी भी हमारा अलग पर्सन है, दोनों ने मिलकर एक बिजनेस स्टार्ट किया शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए, that is association of person. Body of individual में मिस्टर ए और मिस्टर बी दोनों मिलकर काम कर रहे हैं, सर ये तो हो गया पार्टनरशिप, लेकिन रजिस्ट्रेशन नहीं कराया है, इसे क्या बोलेंगे हम, बॉडी ऑफ इंडिविजुअल। इसके बाद सर हमारा एओपी बीओआई, इसके बाद आता है लोकल अथॉरिटी। लोकल अथॉरिटी के अंदर आता है गवर्नमेंट से सारा जुड़ा हुआ, जिनका अपना एक्ट होता है पार्लियामेंट में, जैसे एमसीडी हो गया या फिर आप मान सकते हो डीटीसी बस हो गया फॉर एग्जांपल जो दिल्ली में रह रहे हैं, मुंबई के अंदर बीएमसी हो गया या फिर बॉम्बे बस ट्रांसपोर्टेशन हो गया। इसके बाद आता है सर हमारा पार्टनरशिप। पार्टनरशिप वही होता है जब दो या दो से अधिक व्यक्ति मिलकर कोई काम को स्टार्ट करते हैं, लेकिन अपने बिजनेस को अगर उसने रजिस्ट्रेशन करा रखा है पार्टनरशिप एक्ट में, तभी उसे पार्टनरशिप कहा जाएगा as per income tax act, तो इसे बोलेंगे पार्टनरशिप। इसके बाद बात करते हैं हम सर आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन, ऐसे पर जो कि आर्टिफिशियल है, जैसे मंदिर, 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 मस्जिद, गुरुद्वारा, ये सारे जो है ये आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन में आ जाते हैं, इनको भी टैक्स देना पड़ता है, ये एक आर्टिफिशियल पर्सन के तरीके से काम करते हैं। तो टोटल हो गए सात। Number one individual, number two H U F, number तीन एओपी बीओआई, नंबर चार कंपनी, नंबर पांच पार्टनरशिप, नंबर छह जुडिशियल पर्सन, नंबर सात आपका artificial person, sorry local authority और आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन। तो सर ये सात तरीके के पर्सन जो लिखे हुए हैं, इसे पढ़ना इंडिविजुअल, एचयूएफ, फर्म, कंपनी और एसोसिएशन ऑफ पर्सन, एओपी और आपका लोकल अथॉरिटी और आर्टिफिशियल पर्सन। इंडिविजुअल में नाम मैं लिख देता हूं सर, इस पढ़ने के लिए राम मोहन सीता, और इसके अंदर एक परिवार होगा सर। फर्म के अंदर ए और बी होना चाहिए, लेकिन सर ये रजिस्टर्ड होना चाहिए तभी फर्म बोला जाएगा। कंपनी जिसने अपने आप को रजिस्टर करवा रखा है कहां पे सर, कंपनी एक्ट के अंदर अपने आप को रजिस्ट्रेशन करवा रखा है। इसके बाद बात करते हैं sir local authority, sir MCD, MCD आप मान सकते हैं। आर्टिफिशियल मंदिर, मस्जिद, मंदिर, टेम्पल, मस्जिद, मॉस्क्यू, ये सारा इसके अंदर आ जाएगा। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में इसमें से एक पॉइंट आ जाएगा इसको एक्सप्लेन करने के लिए। आगे डिटेल में हमने डिस्कस करके और इसको एक एक को समझाया हुआ है, उसको आप पढ़ लेंगे, एक बार रीड कर लेंगे। Define the word of assessee under the income tax act, briefly explain. Sir assessee कौन होता है? मैं टैक्स दे रहा हूं, मैं एसएससी हूं, आप टैक्स नहीं दे रहे, आप एसएससी नहीं हो। मैटर ये नहीं करता कि एसएससी, एसएससी लड़का होगा या लड़की होगा, यानी जो टैक्स पेमेंट करता है उसे हम एसएससी के कैटेगरी में रखते हैं। क्या कहता है assessee mean the person who any tax, कोई किसी प्रकार का टैक्स दे, any other sum money payable, या कोई भी मनी पेबल हो अंडर द एक्ट, इस एक्ट के अंदर कोई भी पैसा देना हो, पेनल्टी हो, चाहे आपका आ, कुछ भी आ, आपका लेट फीस हो, कुछ भी, तो वो एसएससी माना जाएगा। Every person in respect of who proceeding the under the income tax act, जिसको प्रोसीडिंग मतलब कि income tax के अंदर उसने कोई टैक्स वगैरह कोई चीज भरा हो। सिंपल सी बात है, अगर आप income tax भरते हो, चाहे जीएसटी भरते हो, चाहे कुछ भी हो, कोई किसी भी तरीके का होगा, वैसे जीएसटी तो अलग एक्ट आ जाता है, इसी एक्ट के अंदर कोई भी भरते हो, वेल्थ टैक्स हो गया, वैसे हट गया, लेकिन आ, वेल्थ टैक्स किसी का चल रहा हो या कोई भी हो, तो वो क्या माना जाएगा, एसएससी। सिंपल शब्द में बताऊं, जो व्यक्ति टैक्स भरेगा वो एसएससी माना जाएगा, या इस एक्ट से जो जुड़ गया, इस एक्ट से जो जुड़ गया उसे क्या बोलेंगे सर, एसएससी बोलेंगे। चलिए सर अगले पे आ जाते हैं sir, SSC in default. SSC in default, default मतलब कई बार आपको पता भी नहीं चलेगा, आप एसएससी बन जाओगे। लॉकडाउन के ड्यूरेशन में, लॉकडाउन कह रहा हूं, जब नोटबंदी हुआ था तो कई लोग तो अपने आप ही एसएससी हो गए थे, जिनकी लिमिट एक्सीड हो गई थी पैसे रखने की, वहां उनके घर पे नोटिस आ गए थे, वो एसएससी माने गए थे। A person said an assessee default, he fall company with the default आपका इंपोज, वो कंप्लाई करता है with the default impose upon under term. बोलते हैं ना income tax का रेड पड़ गया, रेड पड़ गया यानी उस व्यक्ति जानता भी नहीं था कि मुझे टैक्स देना है, लेकिन उसके घर पे रेड पड़ गया, वो income tax बोलता है तू एसएससी बन गया, तुझे टैक्स देना। For example if person is responsible for deducting tax, जो टीडीएस काटता है बट उसने टीडीएस नहीं काटा तो वो एसएससी माना जाएगा। After having deduction fall pay government he will be assessee, उसे गवर्नमेंट को देना पड़ेगा। टीडीएस क्या होता है सर? टीडीएस होता है टैक्स डिडक्टेड एट सोर्स। जैसे हम किसी व्यक्ति को पेमेंट करते हैं तो हमारे लिए तो खर्चा है, तो हम अपने पी एंड एल के अंदर तभी दिखा सकते हैं जब हम उसका टीडीएस काट के गवर्नमेंट को जमा करवा देंगे, तो उसे बोलते हैं tax deducted at source. Type of assessee क्या है सर? नॉर्मल एसएससी है, डीम्ड एसएससी है और एसएससी इन डिफॉल्ट है। एसएससी इन डिफॉल्ट पता चल गया आपको, डीम्ड एसएससी। अदर बेसिस पे क्या हो सकता है सर? रेजिडेंस एसएससी होता है, नॉन रेजिडेंट एसएससी हो सकता है, नॉन रेजिडेंट एसएससी हो सकता है, ऑर्डिनरी और नॉन रेजिडेंट एसएससी हो सकता है। तो एसएससी को पढ़िएगा, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सारे इंपॉर्टेंट है, मैं बताता जा रहा हूं। अब फिर से बताना है previous year as well as assessment year financial year are not same. यही बताना है कि प्रीवियस और असेसमेंट ईयर सेम नहीं होता है। इसका मतलब सर प्रीवियस ईयर 12 महीने से कम का भी हो सकता है, असेसमेंट हमेशा 12 महीने का होगा। Previous year can be assessment year but assessment year can not be previous year, वो नहीं होता हमारा, ये इसके अंदर डिफाइन कर देना है आपने। चलिए अगला कहता है give example income from deem to be receive in India. जब ऐसा कौन सा है जब हम मान लेंगे कि इनकम इंडिया में रिसीव हो जाएगा डीम टू बी। तो सबसे पहले sir the following income shall be deem to be receive in India, important question है ये, पढ़ने से कुछ और लगता है ये। कहता है contribute made by the employer to recognise provident fund. अगर एम्प्लॉयर, अ, जो है बाहर का पर्सन है, फॉरेनर है, एम्प्लॉयर रिकॉग्नाइज प्रोविडेंट फंड में डालेगा तो मान लेंगे कि इंडिया में रिसीव हो रहा है in excess of 12% of the salary. कहता है कि interest credit to the RPF, जो उसके अंदर इंटरेस्ट भी आएगा मान लेंगे कि वो इंडिया के अंदर ही रिसीव हो रहा है। Transfer balance unrecognised provident fund को रिकॉग्नाइज प्रोविडेंट फंड में हम करते हैं तो भी माना जाएगा। The contribution made to the certain government और any other employer contribution like ATCCD, NPS की बात कर रहा है तो एनपीएस वगैरह में आप डालोगे पैसा तो ऑटोमेटिकली आप माने जाओगे कि इंडिया के अंदर है। तो कहता है कि example the income which deemed to be receive in India. ध्यान से पढ़ लीजिएगा, कई बार कंफ्यूजन हो जाता है, लगता है कि सर सैलरी चैप्टर का पार्ट चल रहा है इसलिए। चलिए सर इतना करने के बाद एक आता है सर ओल्ड रिज्यूम और न्यू रिज्यूम के बारे में बताइए। कई बार क्वेश्चन पूछा गया है, लॉकडाउन, आ, लॉकडाउन के ड्यूरेशन में ओपन, ओपन बुक हुआ था तो वहां पे पूछा गया था कि एक्सप्लेन न्यू रिज्यूम। तो न्यू रिज्यूम क्या है सर, आपको डिफाइन करना है। मैं सिंपल सी बता दूं, हमारे टैक्स के दो रेट होते हैं, एक ओल्ड तरीके से चल रहा है, एक नए तरीके से चल रहा है। ओल्ड तरीके वाले में हमारे टैक्स के रेट हायर होते हैं, लेकिन नए तरीके वाले में टैक्स के रेट कम होते हैं। फर्क यह है ओल्ड वाले में आपको 80C से लेके 80U तक के सारे डिडक्शन दे दिए जाते हैं, माइनस करना अलाउड होता है। न्यू वाले के अंदर कोई भी डिडक्शन अलाउड नहीं होता, सिर्फ 80CCD2 आप वहां पे माइनस करना अलाउड होता है। टेन सेक्शन जो टेन में एग्जेम्प्टेड इनकम है उसको भी अलाउड नहीं करता न्यू वाला, ओल्ड वाले में अलाउड होता है। हमने ढेर सारे क्वेश्चन किया, उसके अकॉर्डिंग आप पढ़ के लिख सकते हैं। टैक्स रेट याद रखिएगा, वहां पे क्या है पांच, बीस और तीस, वहां पे क्या है हमारा पांच, दस, पंद्रह, बीस, इस तरीके से स्लैब रेट में हमारा चलता है, वो चीजें आप पढ़ लेंगे। यहाँ पे वो भी लिखना है सर, यहाँ पे देखिए आपका रेट है पांच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस, जो कि स्लैब रेट को भी आप दिखाएंगे। साथ के साथ सर यहाँ पे आप वहां किस किस सेक्शन में ये नहीं मिलेगा, कहता है कि the new tax regime remove the exemption. Sir exemption को ही रिमूव कर दिया सर, किस किस एग्जेम्पशन को रिमूव कर दिया, सारी बातें इसमें लिखी हुई है। जो चीजें मैंने बताया कि सैलरी के अंदर सर आपको स्टैंडर्ड डिडक्शन नहीं देगा, सैलरी के अंदर आपको सर एंटरटेनमेंट अलाउंस का डिडक्शन नहीं देगा, सैलरी में सर एचआरए का डिडक्शन नहीं दे रहा, सैलरी के अंदर सर आपका बहुत सारे ऐसे जो सेक्शन टेन के अंदर आता है चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंसेस ये सारे आते हैं, इसका भी डिडक्शन नहीं मिलने वाला है। इसके साथ सर एग्रीकल्चर इनकम का भी है, फिर इसके साथ साथ और भी बहुत सारे इनकम है जो नहीं दे रहा है ये। चलिए सर ये भी हमने पूरा उसी के बारे में लिखा हुआ है, आपको पीडीएफ नोट्स ये मिल जाएगा, क्योंकि ये मैं आपके यूट्यूब पे भी डाल दूंगा, बच्चों को हेल्प मिलेगा, लेकिन थोड़ा लेट जाएगा, अभी तो सिर्फ जिनका अभी एग्जाम है तो उनको एक लिंक दे दिया जाएगा। जो हमारा ऑफिशियल शिक्षा धाम ऑफिशियल के नाम से एप्लीकेशन है, उस एप्लीकेशन पे पीडीएफ, क्योंकि बहुत सारे बच्चे डाउनलोड करते हैं, सर्वर पर लोड आ जाता है, तो वहां पे ये ट्रांसफर कर रहे हैं कि वहां से आप प्री, आप इजीली डाउनलोड कर सकते हो। सर हेल्पर अलाउंसेस मतलब ये सारे अलाउंसेस इन्होंने दे दिया जो कि नहीं मिलेगा, तो न्यू रिज्म ऑल अबाउट हो गया सर। आगे चलते हैं सर, न्यू रिज्म के बाद एग्जेम्पशन भी हो गया, ये पूरा होता है सर। चैप्टर वन पूरा क्या हो जाता है हमारा खत्म, क्विक रिवीजन के साथ हमारा चैप्टर वन में इतना ही पार्ट है और इससे ज्यादा है नहीं।